पुनः से आपके समक्ष वर्ष 2022 में होने वाले लोहड़ी पर्व और पोंगल पर्व के बारे में आज चर्चा करने आए हैं। इनमें से लोहड़ी पर्व पंजाब और हरियाणा और अन्य राज्यों में जहां सिख रहते हैं उन राज्यों में मनाया जाने वाला त्योहार है और वहीं पोंगल दक्षिणी भारत में मनाया जाने वाला त्योहार है। तो आज हम इन दोनों के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे लोहड़ी पर्व की, फिर उसके पश्चात चर्चा करेंगे वर्ष 2022 में पोंगल पर्व कब है। तो आप वीडियो में अंत तक बने रहे। जो व्यूअर्स चैनल पर नए हैं चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो शुरुआत करते हैं और जानते हैं वर्ष 2022 का लोहड़ी का पर्व। लोहड़ी पर्व आनंद और खुशियों का प्रतीक है। यह त्योहार शरद ऋतु के अंत में मनाया जाता है। इसके बाद से धीरे धीरे दिन लंबे होने लगते हैं। मूल रूप से यह पर्व सिखों द्वारा पंजाब और हरियाणा राज्यों में मनाया जाता है, परंतु लोकप्रियता के चलते यह पर्व भारत में ही नहीं बल्कि विश्व भर में मनाए जाने वाला उत्सव है। लोहड़ी पर्व हिंदू कैलेंडर विक्रम संवत एवं मकर संक्रांति से जोड़ा गया है। पंजाब क्षेत्र में इस त्योहार यानी माघी संक्रांत को बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। विशेष रूप से शरद ऋतु के समापन पर इस त्योहार को मनाने का प्रचलन है। साथ ही साथ यह त्योहार किसानों के लिए आर्थिक रूप से नूतन वर्ष माना जाता है। जैसे मैंने आपको बता ही दिया, यह पर्व पंजाब और हरियाणा राज्य का एक प्रसिद्ध त्योहार है, लेकिन इसके बावजूद भी इस पर्व की लोकप्रियता का दायरा इतना बड़ा है कि इसे पूरे देश में बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। किसान वर्ग इस मौके पर अपने ईश्वर का आभार प्रकट करते हैं ताकि उनके फसल की अधिक मात्रा में उत्पादन हो सके। इस दिन लोहड़ी गीतों का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। गीतों के साथ नृत्य कर कर इस पर्व को मनाया जाता है। इस दिन गाए जाने वाले गीतों के साथ पंजाबी योद्धा दुल्ला भाटी को याद किया जाता है। आग के चारों ओर लोग ढोल की ताल पर गिद्दा और भांगड़ा करते हुए इस त्योहार का जश्न मनाते हैं। वर्ष 2022 में लोहड़ी का पर्व 13 जनवरी 2022 को गुरुवार के दिन होगा। तो आप सब लोगों को भी आने वाली लोहड़ी पर्व की हार्दिक बधाइयां। अब बात कर लेते हैं हम पोंगल पर्व की। वर्ष 2022 में पोंगल का पर्व कब है? पोंगल दक्षिण भारत के राज्यों में मनाए जाने वाला एक हिंदू त्योहार है। उत्तर भारत में जब सूर्यदेव उत्तरायण होते हैं तो मकर संक्रांति पर्व मनाया जाता है। ठीक उसी प्रकार तमिलनाडु में पोंगल का त्योहार धूमधाम से मनाया जाता है। पोंगल के पर्व से ही तमिलनाडु में नव वर्ष की शुरुआत होती है। पोंगल पर्व का इतिहास लगभग 1000 साल पुराना है। तमिलनाडु के अलावा श्रीलंका, कनाडा और अमेरिका समेत दुनिया के कई देशों में तमिल भाषी लोग इस पर्व को उत्साह के साथ मनाते हैं। पोंगल पर्व का मूल कृषि है।
सौर पंचांग के अनुसार यह त्योहार तमिल माह की पहली तारीख 14 या 15 जनवरी को आता है। जनवरी माह तक तमिलनाडु में गन्ना और धान की फसल पककर तैयार हो जाती है। प्रकृति की असीम कृपा से खेतों में लहलहाती फसल को देखकर किसानों को खुशी होती है और प्रकृति का आभार प्रकट करने के लिए इंद्रदेव, सूर्यदेव और पशुधन यानी गाय और बैल, इन सब की पूजा की जाती है। पोंगल उत्सव लगभग 3-4 दिन तक चलता है। इस दौरान लोग अपने घरों की साफ सफाई और लिपाई पुताई करते हैं। मान्यता यह भी है कि तमिल भाषी लोग पोंगल पर्व पर अपनी बुरी आदतों को त्यागने का प्रयास करते हैं। इस परंपरा को पोही भी कहा जाता है। पोंगल पर्व का पहला दिन देवराज इंद्र को समर्पित होता है। इसे भोगी पोंगल कहते हैं क्योंकि देवराज इंद्र वर्षा के लिए उत्तरदायी होते हैं। इस दिन लोग घरों में पुराने हो चुके सामानों की होली जलाते हैं। सूर्य के उत्तरायण होने के बाद दूसरे दिन पोंगल पर्व मनाया जाता है। इस दिन पोंगल नाम की विशेष खीर बनाई जाती है। इस दिन खुले आंगन में लोग हल्दी की गांठ को पीले धागे में पिरोकर पीतल या मिट्टी की हांडी के ऊपर बांधकर उसमें चावल और दाल की खिचड़ी बनाते हैं। खिचड़ी पर उबाल आने पर इसमें दूध और घी डाला जाता है। खिचड़ी पर उबाल आना या उफान आना सुख और समृद्धि का प्रतीक माना गया है। पोंगल के तीसरे दिन यानी मातु पोंगल पर कृषि पशुओं जैसे बैल, गाय आदि पशुओं की पूजा की जाती है। पोंगल के आखिरी दिन यानी चौथे दिन को कन्या पोंगल कहते हैं। वर्ष 2022 में पोंगल का पर्व 14 जनवरी 2022 को शुक्रवार के दिन मनाया जाएगा। तो आप लोग भी इस पर्व को धूमधाम के साथ मनाइए। उम्मीद करता हूं लोहड़ी और पोंगल के बारे में जो मैंने आपको जानकारी दी आपको पसंद आई होगी। जो भी दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए और कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय भी जरूर लिखें। धन्यवाद।